कि बढ़ाई यह पॉल्लाइजेशन अफ लाइट क्या होता है किसके थ्रूप हाँ ना में उसका याद नहीं एक्चुली किसके थ्रूप आज की जाती है तो क्या होता है चाहिए बताओ अब लोगों कुछ पता है किसी को आइडिया ठीक है चलिए सुनते हैं तो हाइगन साब जो थे समझें हाइगन साब तो बहुत डिटेल में मैंने चोड़ी नहीं पड़ाई आपको हाइगन ने कुछ और भी चीज़े प्रपोस की दी हाइगल सामने बोला था कि जो आपकी ला सैसे निकल बहुत कि सैसे बोलते हैं मकई वेव उसको बूरते हैं जहीं मीडिय तो पॉपर रिकौरेट अपर उन्हों ने बोला था कि यह लॉंगी ट्यूड़डेंएव एक बात और बोली थी उन्होंने बात भच्चों उन्होंने बोली ती ये क्या है है। लॉइटूडनल मलब जिधर वेव का मोशन उधर ही क्या वाइब्रेशन यह तो हम लोग पढ़ चुके अगर ट्रांस्वर्स वह उती है तो यह अगर इधर जा रहा तो वाइब्रेशन किदर होगा किस डारेक्शन भोगा लॉइटूडनल वेव जा रही तो वाइब्रेशन अगर लेकिन हैं वह भी समय की पाफ है उन्होंने बोला तो कुछ लों तो जैसे किसी में कमी स्गराइब्रेशन निक Creation डिय Yap वहां पर तो मीडियम है नहीं कमी निकाल दी अब परसान होगा आगे साथ क्या बता है जैसे उन्हों ने बता दिए के मीडियम चाहिए लाइट वेव के लिए मीडियम चाहिए और एक आदमी ने कमी निकाल दी क्या कमी निकाली उन्हों ने बला अच्छा तुम्हें इसे बत यह पहले हुआ है इसको बोला जाता है है इन्हों ने इंहों नहीं इतर जाता है लाइट क्या है तो इन्हों फिर आगे discovery होई discovery तो लोगोंने बताया स जो होता है यह अगर ई है और यह क्या है आपका भी है और यह क्या है आपका विलास्टी आ लाइट तो इदा लेक्तिक फील इदा मैंगेटिक फील और यह क्या प्रॉपकेशन आ लाइट मैंने आपको समझा रखा है अगर वाइबरेशन होता है तो लाइट प्रॉपकेट होत यहां पर कुछ वाइब्रेशन हो रहा था इस तो हमारा गया है दार प्रोफोगेट हो रही थी नहीं नहीं है तो यह इन्हों तो एक्टों थेओरी दी कि तो लाइट जो है वह कैसी वेव रहे ट्रांसवर्स वीव कैसी वेव है त्रांसवर्स यह घ्लांक और किदर जा रही है और याट्टिक फिल और कैसे हैं परपेंडिकुलर रहे हैं परपेंडिकुलर दिसा में और प्रोपफिकेशन आप लाइट आगे की दिसा में तो हम ने यह कुल मिला के समझा कि जो है Electromagnetic Faith Light Wave क्या है Electromagnetic Faith वह कैसे है Transverse है और Medium की Required उसमें नहीं है Medium की Requirement उसमें नहीं है तो इतना लिख लो तो आगे बढ़ें तो लिखो फहले इसमें हाइगन स्टेट इस अंधर Red stated that, Haighen stated that, first point लिखो, यह लिखो, that light is a mechanical wave, light is a mechanical wave, bracket में, required medium to travel, required medium to travel, required medium to travel, comma लगा के लिखो, he suggested that, he suggested that, there is no vacuum but ether, he suggested that, there is no vacuum but ether, he suggested that, there is no vacuum but ether, but ether का मतलब क्या है, vacuum नहीं है, क्या है, ether है, but eventually, but eventually, ether theory was failed, ether theory was failed, next line से लिखो, बी पॉइंट मला लिखाता है, mechanical wave है, second point लिखो, it is a longitudinal wave, it is a longitudinal wave, light longitudinal wave होती नहीं है, यह मत बोल दीजेगा, असर ने लिखा दिये longitudinal wave है, light कैसी है, transverse wave है, लेकिन हाइकन साब ने शुरुवात दौर में कहा था, यह क्या है, live है, longitudinal wave है, फिर next नहीं से लिखो, later on, it was discovered, later on, it was discovered, that, that light is an electromagnetic wave, light is an electromagnetic wave, bracket में non-mechanical, bracket में non-mechanical, non mechanical मतलब क्या medium की requirement नहीं है ठीक है and it is also a transverse wave it is also a transverse wave it is also a transverse wave ठीक है हो गया फिर लिखो heading डालिए यह बना लो इसको बना लो transverse wave का मतलब क्या है यह direction of propagation of light यह आपकी electric field और magnetic field light wave में क्या होता है electric or magnetic field direction of propagation of light के क्या होते हैं perpendicular होते हैं ठीक है चले बच्चों आगे चले अब हेडिंग डालो unpolarized light and polarized light अब हेडिंग डालिए unpolarized and polarized light इसमें पहले heading डालिए unpolarized light पहले heading डालिए unpolarized light अजब पोलर का मतलब क्या होता है बता हिए पोलर का मतलब क्या है है क्या जिस पर चार्ज हो पोलर है कुछ और मतलब सोचो पोलर का मतलब होता है इस पॉस्टिव चार्ज और नॉट पॉस्टिव चार्ज आ जाता है मतलब निगेटिव चार्ज आ जाता है पोलर का मतलब एक तरीके से जुकाओ एक तरीके से क्या होता है जुकाओ किसी जैसे नार्थ पोल और क्या है अगर आप रख रहे हैं तो जैसे आपको कोई वियू होता है तो आप किसी बात को सोच के किसी के पच्छ में अगर वियू आप रख रहे हैं तो जैसे मैं किसी को बच्छे को बहुत मान रहा हों कहां इसका नमबर में बढ़ा दूँ तो मेरा डीसीजन कैसा हो जाएगा बाइस हो जाएगा और लेकिन टीचर को हमेशा कैसा रहना चाहिए अन्बाइस भीन हेना चाहिए मलब काशिए को ले कर किसी भी परसंट ले कर थि का opinion चाहिए यह खू Must रुकिशे इन्सान की खुँबिए Doctor की कुल भी तो उसेषसरह कुद्स से अन अगर आपका क्या एल उपोलराईज होंगे क्या होंगे हर डारेक्शन में क्या होंगे सिम्मेट्रिकल होंगे ऐसा नहीं कि किसी की तरफ जुका हुआ है जो एलेक्ट्रिक जुकाओ है किसी तरह तो वो कैसा हो जागा पोलराइज थोड़ा इसको और समझनी कोशिच करेंगे एक्चुली में एलेक्टिक और में दोनों में वाइब्रेशन होते हैं दोनों के टर्म में हम चर्चा कर सकते हैं अब तो में प्रोपेट कैसे होती है यह विलास्टी अफ ल लेकिन जो हम चर्चा करने जा रहे हैं इसमें मैंग्नेटिक फील को नहीं लिया गया है किवल एलेक्टिक फील के टर्म में ही सारी चीजे कहानी बताई गई है लेकिन आपको साउच में आता है कि इसमें भी हो रहा होगा एक को बता दें दूसरे में तो क्या है पर्पेट् ठीक है और एगा अस्चमेट्रिकल होगा तो क्या बोल दूंगा पुलराइज का मतलब क्या है कि कि से विशेज निसामें उसका जुकाव है अब देखो तोड़ा और डिटेल में समझें और मैंने बोला कि पॉलराइज लाइश है यह बोला कि आपकी पॉलराइज लाइट है एक हलो हां नहीं पाग गया हुआ है कि अरे थोड़ा क्लास चल ली हमारी हुआ थेर में हो अर एगंटे बाध आऊ कहां है कहां पर तो दस में डुपो एक बज़े तक क्लास है हमारी एक बज़े तक है क्लास पढ़ा रहे ना ठीक ठीक चलो देखो यहाँ पर क्या है डारेक्शन आफ लाइट है तो एक्चुल में क्या है मालो की यह प्लेन है अच्चाइ इसके पर्पेंड्डुकुलर प्लेन मैं रख दिया है तो देखो बात समझों और क्यों यह डारेक्शन आफ लाइट है और इसके पर्पेंडिूक्टलर क्या रख दिः मैंने प्लेन अब यहां पर कोई एलेक्टिक सिटी है एलेक्टिक सिटी वेक्टर है वह इधर भी जा रहा है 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 ऐसे ऐसे सब तरब क्या है वाइब्रेट कर रहा है और सिम्मेट्रिकली कर रहा है कैसे कर रहा है सिम्मेट्रिकली सारी दिशाह क्या है न ilder आन पॉलाराइज उसको क्या और कि क्सी तरफ तरफ जुग तरफ जुग घ्या या लए आ रोलना पोलराइज लाइट जब अब सब तरफ सिमेट्रिकली वैरी है तो क्या वो लेंगे अन पोलराइज लाइज तो इनीशली क्या हो रहा है यह आपका जो प्लेइन सर्फेस है यह पर्पेंडिकुलर है और यहां पर देखो मैं अलेक्टिक सिटी कुछ बना रहा हूं साइड आप लोग को आईडिया लगे कि यह सारी दिसाओं में क्या है सिम्मेर्टिकली वैरी कर रहा है इसको इस ते से हैं आएज से अब कि यह क्या है यह इसी का व्यू है यहां पर है देखो यहां पर यह वाला वाइब्रेशन यह ऐसे नहीं है यह कैसे है यह वाइब्रेशन जो है ऐसे दिखा है वह ऐसे नहीं है कैसे है ऐसे है वैसे तो पॉइंट के रूप में बनाना चाहिए इसको किया बनाना तो अ का में इस पर यहां पर creates अ जा, यहां पर prior 오irteen of light आ ऐसे जारी है जै जो पैन है मेरी यह क्या हैएख लाइट है और इस इसके ऐसे perpendicular सब धिसाव में क्या हो रहा है वाइब्रेशन हो रहा है जो हम जातर देखते हैं वो कैसी होती है अन पॉलराइज लाइज लाइज होती है ठीक है चलो इसमें लिखो जा लिखो इन ओडिनरी लाइट दा वाइब्रेशन आफ एलेक्टिक फील्ड वेक्टर इन ओर्डिनरी लाइट अन पॉलराइज लाइज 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 है अपने उसमें छोटी हेटिंग डालो अन पॉलराइज लाइज लाइज है अन पॉलराइज लाइज यह किसकी चल्चा हो रही है अन पॉलराइज लाइज की ठीक है इसमें लिखो इन ओर्डिनरी लाइज in ordinary light, vibration of electric field vector E, vibration of electric field vector E occurs symmetrically, occurs symmetrically in all direction, in all direction, in all direction in a plane perpendicular to the direction of propagation of light. In ordinary light, the vibration of electric field vector E occurs symmetrically in all direction, in all direction, in a plane, all direction in a plane perpendicular to the direction of propagation of light, perpendicular to the direction of propagation of light. Comma करके लिखिये, ordinary light is always, ordinary light is always unpolarized light, unpolarized, यह कैसी light है, unpolarized light है, देखो बच्चों, या तो यह क्या है, direction of propagation of light, direction of light लिख लो, या direction of propagation of light, और या तो unpolarized light को इस तरीके से रिपिजेंट कर सकते हो, या इसी का, हम इस तरहे का view देखने हैं, इसको माल लो, इधर से और यहां पर क्या कर रहा है तो इसको क्या बोलेंगे अन पॉलराइज और अगर मैं बना दू इस तरीके से देखो तरीक, अंगर इस तरीके से बना लू तो वर्टिकल दिशा में वाइब्रेशं ज्यादा वर्टिकल दिशा में वाइब्रेशनि हमारे कम तो इसको क्या बोलू है इसको बोलूंगा polarize light, क्या बोलूंगा polarize light, अभी समझ मेंक dopp Valentine Automant astrology teeth component गए थींपॉणनट आप लोगे, थी बीकिन है तो इस इस दिशा में component क्या होंगे, ज्यादा वर्टिकल दिशा में component क्या होंगेốt ज्यादा हो चें जिह इनटर दिशा में क्या होंगे तो इस है आपी चलते आगे हम जाते हैं देड़े देड़ें अच्छा तो कैसे करें कैसे बनाएं इसको तो एक इस्टुमेंट होता है या एक चीज होती उसको बोलते है पोलराइड क्या बोलते हैं पोलराइड आपकी कमेस्टी माप लोग्त पढ़ा कर टॉर्मलीन क्रिस्टल वह दो नहीं यह तो फशीक्स में बढ़ा है को मैंस्ट की बढ़ा है कि ऊसी को गहते हैं एक होता है निकicação प्रिस्भ और एक होता है टॉयमिली स्किस्ट सट तो इसको बोलते हैं क्या बढ़ते हैं रहला प्ञाग्श 이ह बिलाइट आर् ही में हेडिंग छोटी ही पोले राइडर पोले राइजर और पोले राइड यह होते क्या है लेखो इसमें लेखो it consists of it consists of long chain molecule long chain molecule aligned in a particular direction long chain molecule aligned in a particular direction and and it convert unpolarized light unpolarized light into polarized unpolarized light into into polarized light वो कैसे में convert करते हैं polarized light में करते हैं example है टॉर्मलीन क्रिस्टल इंपोर्टेंट है बच्चो तॉर्मलीन क्रिस्टल या निकोल प्रिस्म निकोल प्रिस्म अरे कुछ नहीं है light ray ऐसे बोल देंगे light ray आई तॉर्मलीन क्रिस्टल से गुजरी फिर हमें light प्राप तुई तो क्रिस्टल से अगर पास करा दी light को तो क्या मन जाएगा polarized light हो जाएगी ठीक है निकोल प्रिस्म के थुरू पास हो गई तो क्या हो जाएगा वह भी polarized हो जाएगा ठीक है तो कैसे होता देखते ठोड़ा कि इसमें लिखतो लिखो ओ हुआ झाय रइजर यह पुले राइज लिखा है ठीक है तो कैसे करता हो देखते हैं तो फ़र्स केस क्या है फ़र्स केस यह है कि हमारे पास अन पॉलराइज लाइट है और माली यह इस तरीके से हैं इसको बोलते हैं बोले राइड राइड ठीक है पास एक्सिस डारेशन आफ रोपो लाइट और यह अपना है अन पॉलराइज लाइट अन पॉलराइज लाइट अन पॉलराइज लाइट अन पॉलराइज लाइट लाइट लगे बच्चों बाते समझे बाते समझे यह आपकी अन पॉलराइज लाइट है यह पॉलराइड है और देखो पॉलराइड में क्या होती पास एक्सिस होती है तो पास एक्सिस का काम यह होता है कि जो वाइब्रेशन पास एक्सिस के पहल अब यहां पर जो वाइबरेशन इस तरीके से हो रहे हैं सीदे सीदे वाइबरेशन है वो क्या कर जाएंगे अब अब देखो और जी चीदे तो अब अब आपको लगेगा सर यह तो यह वाला पास हो जाएगा बाकी सब यहां तक दिमाग नहीं चला भाई यह सीधे-सीधे तो यह भी सीधे-सीधे तो एक ही आना चाहिए तीन कैसे आगए पर तीन-चार से मतलम नहीं है बात समझो इसका भी तो एक कंपोनेंट इसका भी एक कंपोनेंट और यह तो सिंबल है यह तो सिंबोलिकल रिप्रेजेंटेशन है एक्चुल में तो और भी लाइट्स होंगी ऐसी भी तो होगा ऐसे भी तो होगा कि नहीं होगा होगा ना सबका को scare me 500 सब्सक्राइब कमपोरेंगा इस tidak हो जाए तो हमारे पास वाइब्रेशन तो यह वाइब्रेशन आया अच्छा एक बात और यहां पर क्या है कुछ इंटेंस्टी होगी कुछ इंटेंस्टी हमारी होगी तो जो यहां पर इसकी इंटेंस्टी कम आईगी कि ज्यादा है कम आईगी क्योंकि ब्लॉक हो गया और एक्जैट्ली हाफ होगी क्योंकि कितना भी हो कितना भी हो हर हर लाइट का एक वर्टिकल कंपोर्ण हो एक होरिजेंडल कंपोर्ण हो लोगा सिमिटिकल ही हैं सिमिटिकल ही वैरी है तो जि mrigol फैनाया कि नहीं है सारे क्यों हो जांगे ब्लॉक और सारे रिकाल हो जाएंगे पास तो अगर इंटेंसिटी इसकी इसकी किपनी आयनुफ़ मिन है यहां गर इसकी आ नोट पॉến हॉ कि आइनॉट्प फिसकी आइनंब तब इसकी आए लिलो जेखलो एक लिखल हो आप धिलो पास access passes the vibration pass access passes the vibration which are similar to pass access which are similar to pass access, यह पैललर to pass access लिखलो यह similar to pass pass access passes the vibration which are similar to pass access, next line, in polarised light, in polarised light electric field vector E, electric field vector E can vibrate only in one direction, can vibrate in only one direction, can vibrate in only one direction while in unpolarised light, electric field vector E can vibrate, can vibrate in many direction, in many direction in a plane perpendicular to the direction of propagation of light. in a plane perpendicular to the direction of propagation of light. ठीक है? अच्छा बात थोड़ा समझ लो हो गया रहा है? यह जो हमने रखा यह एसे रखा है? यह इसके क्या है? डारेक्शन अप्रोपोगेशन क्या? इसके perpendicular रखा है और यह भी जो हम देख रहे हैं कैसे देख रहे हैं? और perpendicular ही तो देख रहे हैं, by electric field vector कैसे vibrate कर रहा है? देखो, यह हमने पैरा बॉलाइड रखा, क्या रखा? पैरा बॉलाइड और इस पर इस पर बहुत सारी क्या है? वर्टिकर लाइस हैं और यह हमारा जो है यह क्या है? अन्कॉलराईज लाइड है तो अन्पोलराईज वाला है उसका भी इसा वाला उसका भी कंपोनेट्स नारे श्चा भी संद्ग नुआ तो सा यह क्या यह यह幾y यह दारेट्चन अभराइज है है यह जो vibration हो रहें बच्चों यह किसके परपेंडिकुलर होगा एलेक्टिक फीज वेक्टर है वो डाइक्टिक प्रपकेशन लाइट के तो परपेंडिकुलर हो गई होगा हमेजा ही क्या होगा परपेंडिकुलर होगा बात सज में आई हुआ है नेक्स्ट लिखे है लिए के लिखा आपने है तो यहां पर उनारा जांट अच् सक्क अब किस अब होरजेंटल लग दू तो पोलराइट और होडिएंटल वारा लगे और फिर किसी एंगल पर रखेंगे तीनों में देखते हैं ठीक है तो चलो सेकंड केस देखते हैं सेकंड केस में क्या हो रहा है इसकी कहानी सेम है ठीक उसके बार हमारा तो यहां पर जो वाइब्रेशन ऐसे हो रहे हैं वह सारे क्या करेंगे पास हो जाएंगे तो दिखेंगे कैसे दिखेंगे डॉट किता दिखेंगे ऐसे डॉट यह भी डॉट यह भी डॉट यह भी डॉट यह सारे कैसे कर रहे हैं ऐसे ऐसे वाइब्रेट कर रहे हैं और जा कहा रहा है यह वाली लाइन क्या है डारेक्शन अप प्रॉपोगेशन और लाइट यहां पर डारेक्शन आप प्रोपगेशन है वह ऐसे ऐसे हो रहा है और वहां पर क्या हो रहा था इस तरी के से वाइब टाथा ठीक है यह आपकी अन पोलराइज लाइज लाइज है अन पोलराइज लाइज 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 है कैसी है पोलराइज लाइज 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 पास एकसे और पास एकसे जब फी बार क्या है और जेंटल इसा में है ठीक है चलिए एक लाइन इस में और लिख लो कि sometime polarized light is also known as plane polarized light आम सुना होगा आपने sometime polarized light is also known as plane polarized light PPL plane polarized light पागिस्तान premium league नहीं है plane polarized light सुना है PPL का नाब अच्छा हम सुचे PSL है क्या सुपर लीग बोलते हैं हाँ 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 सही कह रहा हूँ चल दी नहीं चल दी है पता नहीं चल दी नहीं चल दी यह अन पुलराइज लाइट है यह पुलराइज बात समझे यह ऐसे मैंने दिखाने के लिए रख्था यह एक्च्छल में कैसा है और जेंटल यह और जेंटल बात संज़ा रही है न पुलराइज यहां पर क्या है पॉलराराइज जिसा में क्या हो रआ है तो यह वाले वा想 उसको क्या करेगा dezeСТख करेगा अच्छा इस दिसा में इसी के वाइबरेशन है यह वाले का भी इस वाले का भी सबके और गलादा और गौलनेंट क्या हो गए ब्लॉक कर गए यहाँ पर इसकी इंटेंस्टी अगर मैं बोलू आई तो इसकी इंटेंस्टी क्या आई नौट वाई तू अरे बात समझ में आ रही है कर दूब कर दूब कर दूब चलिए आगे चले बच्चों तो इतना हो गया हम लोग का अचा कब कहलाता सुनो मैंने बोला कि जो इसको क्या बोलते हैं पोलराइज लाइट यहीं पोलराइज लाइट कभी कभी क्या कहलाती है प्लेन पोलराइज लेकिन कभ कहलाती है वह एक स्पेशल कंडीशन है ब्रुस्टर इंगिल का जिसका अभी सवाल भी कुछ दिर पहले आया था वह भी करेंगे हम लोग ठीक है ब्रुस्टर लॉग करेंगे उसमें हम लोग समझेंगे चलिए इतना हो गया तो और देखते है एक कोश्चन लिखो एक कोश्चन लिखिए है where can you distinguish between how can you distinguish between un Crystal light and Polarized light हाओ कै wa dischenguish between un Polarized lights and Polarized light unpolarized light and polarized light कैसे हम लोग वो करेंगे distinguish करेंगे कि कोई light जो है वो polarized है कि unpolarized है ठीक है तो देखो इसमें ये है इसको बना लो ज़रा सा ये diagram दोबारा बनाओ ये नहीं बनाओ रोगों दूसा बनाते हैं ये नहीं बनाओ इसको बनाओ नहीं बनाओ नहीं फॉसा पॉल्ड़ा पएंगे कि नहीं समझे ये हैं ये ये उन पॉलराईज लाइड हैं ये पॉलराइड हैं ये वह अन पॉलराइड हैं और वहाँ पे हमारा क्या धूस मोचा जाणा है कि कैसे परदा चलेगा की पोले राइज माइज है कि पड़ा ना ने मर तो हमने चाहा कि यह जो सुनो सुनो इसको मैं होरिजेंटल करूंगा तो इंटेंसिटी बोलो यह वाली लाइट किंदा रहेगा आई बड़ यह बीच में लगाए ना यह आपकी एंपोलराइज लाइट यह पर यह पोलराइड और यह क्या है तो इसको मैं और जेंटल करनको तभी इंटेंसिती क्या होजेगी सबड़ा अपलोग समझो कि इसको में थोड़ा सा ते पारोऊ तो भी आधिंटेंस्टि यह एंधि नहीं जाएगे यह बात आ रहे हैं बताओ नहीं बेटा देखो एप्रॉक्सिमेट इस्टेडी है थोड़ा समझने कोसिस करिए यह जैसे यहाँ पर था मालो थोड़ा इसको बनाद और यहाँ पर ऐसे तो था जैसे यह वाला था और इसका यह सारे कंपोनेंट पास कर रहे बहुतां नहीं पास कर रहा था यह क्या पास कर दें अब मैंने को मैं थोड़ा सां ऐसे गुमा लूं मैं इस तरीके से मिन तो इसका मनला twiceних सेज्स कैसी एक यह वाली वह जंसन ऑस उसके व्हाली आशन्स के वाली हो गई अब सबका इसका कंपोनें इसके मैं इसका कंपोनेंट इसकी लिषामें इसके घॉसामें इसके कोने इसके दिसा में वहीं सारे पास करेंगे और सारे क्या हो जाएंगे ब्लॉक हो जाएंगे तो अभी भी क्या होगा आधे पास किया दे रुख गया तो अभी इंटेस्टी क्या है अगर सों फाला हिए हैं यह तो सिमिटिकल वैरी कर रहा है ना इसमें कैभाइन हीट प्रेपास करेंगा आदे, ब्लॉक हो जाएंगे, तो on rotating the parallelide, polaride, on rotating the polaride, there is no variation of intensity of the polarized light, बात सब्स्वन में? on rotating the polaride, there is no variation of intensity of polarized light, if it is there, then the light, जो light नायट आ रहे है वो ऑडिया जादा, और अगर अगर यह पॉलराइज होती तो ब butt Beyond में झालय ज़ाता हो तो हर एककल में सब्सक्यान होता तो नड़न रोटेट करता है anxiety में क्या मिलता variation मिलता, तो rotation अप पता लगा सकते हैं और intensity पर variation लि लग लग गया मतलब जो light वो कैसी है polarized light है, कैसी है polarized light है, तो अगर unpolarized है, तो there is no variation of intensity, और polarized light है, then there is variation of intensity, क्या मेरी बात सान में आईी ठोड़ी बह। ठीक है, चालो, इस बात को लिख लो अभी अभी करके लिखना पहले ये लिखो अन पोलराइज आई ये लिखें पहले लिखो अन पोलेराईज लाइट एक और टर्म हुँँ मैं भूल गया भी बताता हूं यह अम क्या लिख रहे हैं अन पोलराइज लाइज क्यों इसी के लिखें इसमें लिखिये है, on rotating, on rotating, on rotating polaride, polaride, intensity of emergent light, intensity of emergent light will remain same, will remain same. एक हलका सा बिटा, मैं थोड़ा सा आपको हलका सा गलत बता दिया हूँ, सुन लिए, यह जो हम चर्चा कर रहे है, unpolarized light की, polarized light की, तो polarized light तो केवल यह light क्या है, polarized, तो polarized light में vibration किदा रहे हैं, केवल एक ही दिशा में, तो इसमें तो rotation दोगे, तो intensity क्या हो जाएगी, 0 हो जाएगी, intensity क्या हो जाएगी, 0 हो जाएगी, और जो मैं बता रहा था आपको, उसको बोलते है, पार्सली पोलराइज, जो एक दिशा में, ज्यादा, और दूसी दिशा में, उसको क्या बोलते है, क्या बहुतते हैं już यहां एक हम लगा राइजन एक होता है उस्में क्या होता है दीला कि यहांσι इडला trainings क्या है लौत प्लोईराइज में हुदा करें हैं अगर उसमें क्या होता है शिम्मित्रिकल कारिखनी एक सब्सक्राइब में रख एक मेन स्टेक्राओं मैं रुषा कि सिरिदिशा में के दॉख दीज़नेकों किसी दिशा में कि स spill stray इंटेस्ट पिरी गज़ेगी ए्लाइट निहां सेकन्ड06 फ़ुलराइज लाइट ज़兩個 इस है नहीं एक तो किसी को इंट्री कर रहे यह पार्सटी भी नहीं है बहुत है इस तरी की सिए और यह लाइट जब इसमें से पास का पास एका है से है तो पास कर देगी पूरी पूरी पास कर देगी और इसको मैंने रोटेट कर दिया और जेंटल कर दिया तो कितनी पास करेगी if the intensity at some point will become 0, intensity at some point will become 0, इसका मनलब जो light वो कैसी है, polarized light है, कैसी light है, polarized light है, लिख लो, on rotating polarize, on rotating polarize, intensity of the emergent light, intensity of the emergent light, varies from maximum to 0, varies from maximum to 0, then it is polarized light, then it is polarized light, on rotating polarize, intensity of the emergent light, varies from maximum to 0, जो, maximum अलब, I not by 2, और polarized में गुमते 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 जब यह horizontal पर आ जाएगा, तो क्या हो जाएगा, 0 हो जाएगा, तो हम क्या करदेंगे, polarized light है, क्या करदेंगे, polarized light है, थर्ड लिखे पार्सली पोलराइज, थर्ड लिखे पार्सली पोलराइज, पार्सली पॉलराइज डाइट क्या है कि अगो वाइटिकल दिशा में वाइबरेशन जाधा माल ले रहा हूं horizontal में कम अन्यवों लेगा तो इसका component देखो बच्छों इसका component कुछ इदर इसका component कुछ इदर pass excess Christом क्या हो जाएगा pass हो जाएगा फिर paraboloid को मैं गुमांगा सब् tienes यह यह द्राएगी है निक्रानी हो जाएगी क्योंकि कुछ ना कुछ और लाद घारिए प्रॉस्हार लुख वोरे टो नहीं लापलặती क्यों तो यहां पर क्यों जाए है कि जँगा तो सो रही होता और ध्रीमु और जब समझांगे तो सामने देखो लाज में सोई और शे गंटे की निया करो है क्लास में मत सो बैटा देखो यह विटिकल दिसा में क्या गया विटिकल दिसा में तो क्या इसको पेराबॉलाइट को मैं घुमाऊंगा तो अगर होडिजेंटल में भी ले हो जाएगा intensity intensity 0 नहीं होगी अच्छा और गुमात कभी लो गभी कितना भी गुमात हो का intensity 0 तो नहीं होगी कभी भी 0 नहीं होगी तो अगर गुमाने पर maximum और minimum के बीच मेरी कर रहा है मलब minimum point जो है वह 0 नहीं है तो हम क्या बोलेंगे personally polarization क्या बोलूंगा partially polarized है partially polarized ठीक तो यह light कैसी है partially polarized इसमें लिख लो on rotating polarized on rotating polarized intensity of the emergent light intensity of the emergent light varies between maximum to minimum varies between maximum to minimum but never become zero but never become zero maximum to minimum but never become zero never become zero क्या हो जाएगा partially polarized light हो जाएगा ठीक है